अससलाम अलेकूं गुद मॉणिंग लाहूर जागो लाहूर प्रोग्राम के साथ मैं इस प्रोग्राम के बेजबान सिद्रा मोनेर हूँ आप सब लुग हैरान होंगे और साथ ही साथ थोड़ा सा परिशान भी होंगे कि आज इस मॉर्निंग स्टो के सेट पर एक निया सा चेहरा क्यूं है मैं आज इसलिए आपके साथ हूँ क्योंकि जो हर रोज आपकी एंकर आपके लिए ये प्रोगाम लाती है मुनी बाद सिफ उनकी तबीयत कुछ बेहतर नहीं है तो हम दुआ करते हैं कि जल्दी से वो ठीक हो जाएं और दुआरा से अपने सेट पर अपनी कुर्सी संभाले आके और जब तक वो नहीं आती हम आपका साथ देंगे नाचरिन प्रोगैम का आकास करते हैं उमीद है कि आप सब लोग जहां जहां भी होंगे बिल्कुल ठीक होंगे और हमारी हमेशा से यही दुआ रहती है कि आप जहां रहिए हसते रहिए मुस्कुराते रहिए खुश रहिए लेकिन साथ साथ दूसरों की खुशियों का खयाल रखना आपने बिल्कुल नहीं होना या प्रोगेम के आगास में हम बात करेंगे जी बच्चों के हवाले से क्योंके बच्चों ने मुस्तग بال संभालना है बच्चों ने मुस्तग बिल में कौम का मैमार बनना है अगर उन्हें सही तरवियत नहीं दिया तो वो एक अच्छे और मच्बूत मौश्य की सही बुनियाद नहीं डाल सकते और बच्चों की अच्छी तरबियत से एक मिसाली मौश्रा और कौम वजूद में आते हैं वो कहते हैं ना कि एक अच्छा पौदा ही मुस्तक्बिल में एक तनावर दरख बन सकता है और ये भी किसी ने खूब ही कहा है कि फलदार और च्छाओ देने वाले दरख के नीचे ही लोग बैठते हैं उसीसे फाइदा लेते हैं लोग बच्चों को ऐसा बनाएं कि ना सिर्फ वो अपने लिए जीना सीखें बलके दूसरों के लिए भी आसानी का सबब बन जाए और दूसरों के लिए भी ऐसे रास्ते बनाएं ऐसे है इसलाख करना बच्चे के लिए आने वाले मुस्तक्बिल में बहुत सूध मन साबित हो जैसे जैसे उसकी उमर भड़ती है वो फिर एक जिम्मेदार शेहरी बनकर ना सिर्फ जो उसको बाते सिखाई गई होती है उन पे अमल पैरा होता है बलके उसके साथ साथ उन तमाम चीजों को वो बहुत अच्छे से समझ पाता है जो के वो अपने आसपास मौशरे में देखता है लेकिन बदकिस्मती से ये हमारे मौशरे का अल्मिया है कि हम बच्चों की तर्बियत करते हुए उन्हें इतना डराते हैं उनको इतना खौफ देते हैं और रब करीम की ही बात कर लेते हैं खुदा तौला कितने रहीम हैं, कितने करीम हैं और किस तरह से इनसान इतनी गलतियां करता है लेकिन उसके बावजूद वो उसपे अपनी रह्मत निचावर करते रहते हैं लेकिन हम अपने बच्चों को डराते हैं उसके कहर से, उसके अजाब से तो इसलिए वो अपने बंदे को माफ भी करता है वो अपने बंदे को जो है वो बहुत जादा रहीमों करीम बन कर उस पर अता भी करता है हर वक्त जो बच्चों को हम सिखाते हैं उनको बताते हैं उनके जहन में कही न कहीं खौफ कहीं न कहीं डर उनके जहन में बिठा देते हैं तो जैसे जैसे वो बड़े होते हैं तो उनकी शक्सियत में एक बहुत बड़ा सा खला रह जाता है बस बंदा जरा सी आज़ी से उसके आगे अगर हाथ पहलाए तो यकीन जानिये वो जोली भर देता है अल्ला की जात हमारे लिए रहमत है जिस दुनिया में हम रह रहे हैं वहां अर्बूँ की तादाद में लोग खुदा को मांते हैं मगर उन तमाम लोगों का अल्ला को मानने का अपना अपना अंदाज है हर इनसान जो है वो अल्ला ताला से अपने अंदाज में मांगता है अपने अंदाज में बात करता है अपने अंदाज में उसको सोचता है अपने अन्दाज में वो समझता है कि मैं किस तरह से मांगऊगा को मेरा खुदा जो है मुझे सुनेगा भी और मुझे अता भी कर देगा और फिर हम तो ये भी सुनते हैं कि वो खुदा हमें सत्तर माओं से ज्यादा महब्बत करता है और इसी तरह की एक मुन्फरद सोच है जो के हम बच्चों में डाल सकते हैं उनको बता सकते हैं हारकोई लात ला की जात के मुटलिक मुख्लिक गुमान रखता है और वैसे नभी करीम ुण अनसां जैसा गुमान करता है उसके लिए अल्ला भी वैसी ही अता का बंदोबस कर दीता है हम उसको आम जबान में ये भी कहते हैं आच्छा सोचोगेट। अच्छा होगा बुरा सोचोगे तो बुरा होगा हम बात करे ते थे अल्ला त वे cooked sł αυτा ही होता चला जाता है सब वैसा वैसा जाहिर होता है ज्यादतर लोग अल्ला को सर्फ कहार समझते है गुदरत का निजाम ऐसा है कि वो उन पर उसी तरह जाहिर होता है जिस तरा से हम लोग सोचते हैं दूसरी जारे वो लोग झो झो ख्दा को रहीम हो करीम तसorg करते हैं यह सोचते हैं कि खुदाताला हर वक्त उनके साथ है जो एक अंधेरे कमरे में भी जब किसी तरफ उनको कोई रास्ता नहीं नजर आ रहा होता तब भी वह यह गुमान रखते हैं कि वह एक जात उपर बैठी है जो के देख रही है रब्र करीम रहीम है करीम है जो मांगेंगे वो अता भी होगा, जजा सजा का concept क्लियर करना भी उनके साथ बहुत जरूरी है, और बच्चों को बेजा ना डराएं, बच्चों को बेजा जो है, वो खौफ में मुबतला ना करें, क्योंकि हम लोग middle class families में देखें, lower class families में देखें, बच्चों को ऐसे ऐसे डराया जाता है, कि जब वो बड़े होते हैं, उसी सोच के साथ, तो फिर उनकी सोच इतनी पुखता हो चुकी होती है, उनकी इतनी brainwashing हो चुकी होती है, कि बड़े होते तक वो प्रॉपर जो है, वो एक उनके जहन में एक खिचडी सी पक चुकी होती है, concepts की, और फिर वो हमारे हैं पढ़न पर जादा अमल करता है, इसलिए बच्चों को सादा रखिए, खुबसूरत उनकी तर्बियत कीजिए, और उनको मुहबत से पेश आएए, ताके वो आने वाले वक्त में ना आप से डरें, ना उस रब्ब करीन से डरें, बलके अपना जो है, वो बहुत simple concepts के साथ अपनी जि गड़ों से सबसे गलती होती है, दुआ का concept देना, माफी का concept देना बहुत जरूरी है, क्योंके हम लोग बड़े हो गए हैं, मौशरे में लोगों को देखते हैं, कि हम लोग माफी मांगने को जुक जाने को अपनी अना पर बात ले आते हैं, हम लोग समझते हैं कि अगर हम म मांग देंगे अगर हम जुक जाएंगे एवन कि अपनी गलती की माफी मांगने को हमें ऐसे होता है कि ना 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 ऐसा नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता तो यह कॉंसेप्ट देना बहुत जरूरी है उस जात के लिए भी कि अगर आप से गलती हो गई है कोई भूल चूक हो जाये के गलती होना कोई बड़ी बात नहीं है गलती को मान लेना बहुत बड़ी बात है और इसी तरह से अगर कोई गुनास अर्जद हो जाता है तो उसका भी रास्ता है माफी मांग दीजिए अगर कोई चीज चाहिए उसका भी रास्ता है दूआ मांग दीजिए यानि के ह ना कुछ अपनी सेहत का खयाल रखना बहुत जादा जरूरी है मौसमे सर्मा है और इस वक शदीद सर्दी पड़ी और ये वही जाड़े के दिन है जो आता ही मरतूब और नमी बरे दिनों को यकसर बदल कर रख देते हैं जब ऐसा होता है तो साथ ही ये भी जरूरी हो जाता है कि अब खाने में भी तबदीली कर ली जाए इस साल सुरतेहाल खुजिश्टा बरसों के मकाबले में बहुत मुक्तलिफ है इस लिहाज से भी है कि इस बार हमने तवील स्मोक का भी सामना किया है और वैसे भी शदीद सरती में हमारी सरगर्मिया महदूल ओ जाती है और हमें जोडों के मसाइल का सामना करना पर सकता है वजन में इजाफा हो सकता है वाइटमैन D की कमी हो सकती है क्योंके सूरज नहीं निकलता और हम लोग वाइटमन डी को सूरत से और सन से बहुत जादा मुंसलिक करते हैं इस इन तमाम मसाइल के साथ साथ कुछ और मसाइल गिसा को लेकर भी उनका भी आपको सामना करना पर सकता है और यही नहीं मौसलिक सर्मा के आते ही जिल्द, खुश्क हो जाना, बालों का गिरना यह भी मसाइल बहुत जादा कॉमन है ऐसे में अगर हम अपनी खुराख पर तवज़ो दें और हमारे जिसमानी जरूरत की मुनास्बत से खुराख लें तो ना सिर्फ सेहत बहतर रह सकती है बलके जिसमे मुनास्ब कुवत मुदाफ़त भी पैदा हो सकती है यानि कि आपका इम्यून सिस्टम भी बूस्ट हो सकता है जिसकी इन दिनों बहुत ज़्यादा जरूरत है जबके अच्छी और मतवाजन खुराख से बालो जिल समेट पूरे जिसम की सेहत भी बेतर हो सकती है अब ये अच्छी घजा, मतवाजन घजा और साथ ही साथ इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने के लिए हमने क्या क्या करना है सर्दी का मौसम है, स्मोग है, नजला है, जुकाम है, फ्लू है, मौसमी बिमारिया है कैसे खुद को बचाना है, कौन सी घजाएं खानी है, किस से थोड़ा हाथ खिंचना है और स्पेशली जो हम ड्राइफ रूट्स इस मौसम में एकदम से धड़ा धड़ शुरू हो जाते है बहुत जादा ड्राइफ रूट्स हमें फाइदा पहुंचाते हैं, हमें सेहत मन रखते हैं या फिर वह भी नुकसान दे हो सकते हैं इन तमाम सवालात के जवाबात जाने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में गेस्ट मौजूद है जी जाहरा मंसूर है, नियूट्रिशनिस्ट है, प्रोगैम में आपको खुछ शामदीद कहते हैं जाहरा सबसे पहले बताईए कैसी हैं I am good, thank you so much for having me on the show again You are welcome, you are welcome, मुझे ये बताईए के सर्दी का मौसम है और immune system की हम बात करें, अंजिल की बात करें, सेहत की बात करें सबसे पहले तो ये immune system है क्या? बिल्कुल किस तरह से हमारे लिए जो है, वो सर्दी के मौसम में काम करता है और कितना जरूरी है इसको balance रखना अच्छा, सबसे पहले सद्रा, immunity क्या होती है immunity is something के हमारी बाड़ी को Allah ताला की तरफ से gift मिलावा है एक defense system है हमारी बाड़ी का जिसको हम immunity कहते हैं, कुवत मुदाफित अब इस कुवत मुदाफित के अंदर हमारे बहुत सारे बाड़ी के organs, cells, tissues, proteins जो हैं वो सब मुश्तमिल होते हैं और यह पूरा system बनाते हैं अब इस system को हम अगर fully functional रखेंगे और अच्छी active हालत में रखेंगे तो फिर ही हमारा इस system जो है अगर हमारे ऊपर कोई ना बाहर से कोई pathogen, bacteria, virus या कोई भी infection जो है attack करता है तो हम उससे fight कर सकते हैं यानि immune system जो है हमारी body की army है army है, आसान हर्फाज में it's the army of our body और यह हमें अल्ला ताला की तरफ से gift में लावा है अब इसको हमने जो है आर्मी को हमने strong कैसे करना है यह हमने जाहरा से पूछ ना है क्या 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 आर्मी को खिलाया जाए तो यह strong हो जाए बिल्कुर अच्छा सर्दियों के अंदर यह थोड़ी सी compromise क्यों हो जाती है because आपने भी बात भी की है कि seasonal allergies बहुत जादा हो रही है ठीक है क्योंकि हमारा smoke चल रहा है फिर मौसम बदल रहा है सब कुछ साथ साथ है तो seasonal allergies की वज़ा से जो है ना हम लोग बहुत जादा complain करते हैं कि बच्चे बिमार हो रहे हैं माए परेशान है कि अब क्या किया जाए तो वो अगर हमारी immunity नहीं strong ना तो हम सब इस चीजों का target बन जाते हैं अब उस immunity को strong बनाने के लिए हमें अपने lifestyle के अंदर कुछ चीजें जो है ना वो देखनी पड़ती है सबसे पहले मैं आपको सुझा बता दूँ कि जो हमारा lifestyle है ना वो पांच चीजों पे मुश्तमिल है अब वो पांच चीजें क्या है सबसे पहले आती है हमारी खुराक दाइट उसके बाद आता है हमारा hydration level पानी हम कितना पीते हैं सब्दियों में तो कम हो जाता है बिलकुल पिर उसके बाद आते हमारा physical activity कि हम कितने अक्टिव है वो भी कम हो जाती है पिर उसके बाद आता है हमारी sleep how much we sleep वो बढ़ जाती है निज़ाम चल रहे हैं वो सब ठीक हो जाएंगे अब सबसे पहले जो है most important चीज होती है एक खुराक हम खा क्या रहे हैं अब अल्ला ताला ने जिस तरह मौसम बनाए है ना तो मौसमों के हिसाब से उनकी घजाएं भी बनाए हैं बिलकुल मौसम बदलते हैं सब्जियां हम एस मुसलिम या हम ये बिलीव रखते हैं कि हमारे पास जो भी चीज़े हमारे एद्गिद मौजूद हैं वो हमें जो है सब्लिमेंट करने के लिए एस करने के लिए ना ठीक है तो हम उन चीज़ों से फाइदा नहीं उठाते हम कहते हैं कोई दवाई मिल जाए कोई कुछ हो जाए तो खुराग के जर्ये किस तरहां से हम जो है अपनी आप को स्टॉम कर सकते हैं कि हम जरूर जाएंगे कि हाई चीज़ प्रताओं में मौजूद है लेकिन उसके बावजूद लोग समझ रहोते हैं कि शायद हमें जो आर्टिफिचल सप्लिमेंट से वो लेने चाहि अब जो आप देखने हैं किन्नू है मुसम्मी है अम्रूद है अनार है अजिसी सड़ी हो आजकर मेरा तो देखने को भी दिल्ली सारा पूसे देखते ही ठड़ लगती है अच्छा यह बड़ा है किन्नू कहाएंगे तो मारा गला और खराब हो ज़ीगा देखें तुर्ष च किन्नू मुसमी जो है वो हल है आप उसको रूम अब फ्रिज में रखावा किन्नू ठंडा या खाप निकाल के खा रहे हैं तो फिर वो तो आपके गले को फॉरन जाकर तंग करेगा तो रूम टेम पर पड़ाव है दुपहर के टाइम पर अगर अगर उसको मिड मॉर्निंग स्टमाल करें तो इस वांडरफुल स्नाक और आपकी जो हैना इम्मुनिटी को भी बूश्ट करने तो आप उसको दुपहर तक लें रात को जो पहल है वो इतना मुनासिब नहीं होता है विगाज और पिर बी किसी चीज की बंदिश नहीं है यहीं पर रोल आता है नुट्रि सब्सक्राइब नहीं है वाइटमिन सी मौजूद है हमारे पास कैबज है हमारे पास शिमला के मिर्चे आप उनका सूप बना के पी सकते हैं ठीक है ना वह गर्माईश का एसास भी होता है और फिर आपकी इम्मुनिटी भी बूस्ट होती है ठीक है नमबर टू के उपर आता हमारे वाइटमिन ए आपको पता है गाजरें कितनी जादा आ जाती है लोग गाजरों के माएं हलवे बनाती है और आप पुरानी यूरतों को देखे हैं वह घर के अंदर लाजमी तोर पे जो है ना कहती है अब सद्धियां आगे अब गाजर का हलवा अब उससे गया होगा क आपको इम्म्यूनिटी जो है वह बढ़ती है वाइटमिन ए बहुत जरूरी है और जायरे सबसे मज़े की बात है शुकर अलहम्दुलिला के गाजर की कीमत भी मुनासीब हो जाती है काम हो जाती है कि हमारे जो ना सिफ यह के मिडल क्लास लोग लोग ऐजीली अफोर कर सकते कुछ लोग मेरे क्लाइंट्स है या पेशिंस है वो यह बड़ी कंप्लें करते है आप इस तरह की मज़े मज़े की चीजें बता देती है वो महगी महगी होती है और पिर कहते है हमें तो शूगर है हम नहीं खा सकते हैं जैसे क्यारेट केक है हो गया या आप कैरेट की ब्रे की चीज नहीं बन जाते है अगर आपको कोई प्रॉब्लम है हम इसी लिए हैं कि हम आप लोग की है और वैसे भी डाबटीज को तो दुनिया भर में वो बिमारी नहीं संझा जा जाता है वो तो उसको एक लाइस्टाइल कांट करते हैं कि आप थोड़ा सबना लाइस्टाइ और बूड़े हैं क्योंकि वो वल्नरेबल ग्रूप में शुमार होते हैं वो बीमारियों से भी जल्दी एफेक्ट हो जाते हैं उनको थोड़ा डिफरेंट करते हम उनके लिए भी यही फॉर्मूला है यह डिफरेंट हूंगा अच्छा मैंने आपको बताया बच्चा है कोई भी चीज पसंद कर रहा है डिजर्ट के अंदर या सेवरी के अंदर आप उसको वो चीज के अंदर आड़ करके देंगी कुछ बच्चे तो डायरेक्ट भी खा लेते हैं ठीक है तो अगें आपके हाथ आपका जो पोशन साइज है हर बंदे का डिफरेंट है सबसे पहले तो सद्रा मोस्ट इंपॉर्टन थिंग इसके आप चुप सर्दिया आती है उसको इंजॉय करें अपने आपको प्रिपेर करें ठीक है अब यह तो होता रही है कि सर्दिया अचानक आगे हैं हमें पता चल जाता है कि सिप्टेंबर के बाद आक्टूबर के तो आप अपने बच्चों की जो घजाएं हैं या माई अपने बच्चों के लिए स्पेशली जो स्कूल जा रहे हैं वेदर चेंज होता है ना तो सुबह सुबह निकलने वारे लोग जो आफिस जाते हैं जो सबसे ज़ादा सबसे पहले अफेक्ट होना शुरू होते हैं ठी इस तरह से आप उनकी घजा के अंदर वाइटेमिन सी वाइटेमिन ए ओमेगा ठीक है बहुत शुक्रिया जारा पर इस सेग्मेंट का वक्त खत्म हो गया है वरना टॉपिक तो ऐसा है कि बहुत देर तक बात की जा सकते हैं लेकिन प्रॉपर एक प्रोग्राम का फॉर्मेट उ करने हैं क्योंकि हर चीज की जाती खतरनाक होती है मैं ब्रेक पे जाओंगी वापिस आएंगे मजीद बातें करते हैं ब्रेक के बाद एक बाद फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं आजरें कुछ बात करेंगी जी स्यासत के हवाले से और साथ ही साथ कुछ बात करेंगे हम जंक्स्टर्स के हवाले से क्योंकि पाकिस्तान का शुमार उन खुशकिस्मत तरीन मुमालिक में होता है जहां पर यंग्स्टर्स की यानि के नौजवानों की तादात सबसे ज्यादा है लेकिन बदकिस्मती से हम उन नौजवानों को उस तरह से आने वाले वक्त में ना फाल देख रहे हैं ना उतना पॉजिटीव देख रहे हैं ना सियासत में उतना देख रहे हैं इससे कते नजर के हमारे सियास्टदान और सियासी जमाते अमली तोर पर नौजवानों से राप्ता रखने की बजाए अपने आप को रवायती सियास्टदान के तोर पेश करते हैं और फिर हमारे रिवायती सियासदान इस हकीकत का इद्राग करने में मुकमल नाकाम नजर आते हैं कि नौजवानों से राप्ते के लिए उनके मसाइल और उनके खैलात को समझना कितना जरूरी है इसके लिए वो जबान और वो मीडियम भी आहम है जहां नौजवान सरक्रागा पाकिस्तान उन मुलकों में शामिल है जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि जहां नौजवानों की आबादी का तनासुब सबसे ज़्यादा है उन नौजवानों का सियासत में किरदार हमारी जमूरियत और हमारे निजाम के लिए बेहद जरूरी है अगर हमारी नौजवान नसल को सियासत में भरपूर किरदार मिल जाए या सियासी जवाते उन्हें वो प्लाटपॉम फराहम कर दें जो हमारे आइन में दर्च है तो इ उस लोगों से भात करी हूं। नौजवान नाराज नजर आते हैं, इस सिस्टम से भी नाराज नजर आ रहे हैं, स्यासी सूरते हाल से भी नाराज नजर आ रहे हैं, क्योंकि पिछले तकरीबन कोई डेड़ दो तीन साल से जो हमने स्यासी अदम इस तहकाम देखा हैं, बड़े बड़े एनलिस्ट बता रहे ह बदकिस्मती से आज तक कोई ऐसी हकोमत नहीं रही जिसने अपना 10 दोर पूरा किया हो कि जो भी opposition आएगी उसका ये काम नहीं है कि उसने हकूमत के साथ मिलकर आवाम की बात करनी है, यंग्स्टर्स की बात करनी है, मुल्की मसाल की बात करनी है, बलके नजर ये आता है कि उनका काम सिर्फ ये है कि जो हकूमत की seat पे जो आवानों में बैठा है, उसको किस तरह से seat स हटाना है, या किस तरह से planning करनी है, किस तरह सारा कुछ नजर आ रहा है, इस सारी सूरते हाल पर हमारे साथ मौजूद है जी, बैरिस्टर तलह मुश्टाक है, law expert है, बहुत खुशामदीर कहते हैं आपको program में कैसे हैं, आप भी यंग्स्टर हैं, सबसे पहले तो आप क्या स सूचते हैं, सियासत को लेकर सवालात बाकी जो आपकी expertise है, उस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आप भी एक नौजवान है, क्या सोचते हैं हमारी मुल्की सूरतेहाल को लेकर, सियासत को लेकर, और अगर आपको मौका मिले, क्या सियासत में आएंगे आप? चाहिद वो जरूर हैं, ठीक है, लेकिन प्राब्लम यह है, जो आपने पहले बड़े अच्छे तरीके से आगाह किया, और आपने पॉइंट आउट किया, क्या सियासत में आने का वाक्यूम नौजवानों के पास मौजूद नहीं है, ठीक है, उनके पास वो opportunity मौजूद नह है, क्यों? क्योंकि ना तो इन नौजवानों को तराशा गया, ना तो इनने political ideas के बारे में स्कूलों में पढ़ाया गया, और ना ही practically कभी ने मौका मिला कि यह अपनी अपनी school के अंदर, अपनी university के अंदर, एक student union के अंदर काम करते होए, elect होकर, एक जो nursery जिसे पुरी दुन में कहा जाता है, student union की, तो वो मौके जब नहीं मिले, तो बहुत से ऐसे नौजवान हैं, जो सियासत से अब ला-तालिकी का इजहार करते हैं, नजर आते हैं, तो definitely अगर आप मेरा इस पे input पूछेंगी, तो I would definitely want कि हमारे मुलक में एक ऐसा महाल बनना चाहिए, कि नौजवा की वज़ा से बहुत से ऐसे leaders पैदा उने की हैं, जोनों ने जा के पर मुलकों की दौड संभाली हैं, बेरिस्टर तलहा, आपने बिल्कुल वड़ी अच्छी बात की है, कि आकास होता है nursery से, और वो हम लोग देखते हैं, schools में, colleges में, universities में, जो unions बनती हैं, अगर हम सियासी निजाम से कही ना कही नौजवान को नाराज देखते हैं तो दूसरी जाने पर कही ना कही शायद हमारी तरभीयत में कमी है, अखलाकियात में कमी है, कहीं मौश्रे में ऐसा बिगार पैदा हो गया है, कि जो यंग्स्टर्स हैं, जो student union बना लेते हैं, वो बेजा ताकत का इ नहीं देखते हैं, मैंने ये चीज़ भी पिछले सालों से नोट की है, कि वो उस तरह से productivity में नहीं आ रहें, बलके वो फिर के हम कुछ हैं, हम union में आ गएं, अब हम कुछ भी कर सकते हैं, ये एक negative behavior भी बहुत जादा देखा जा है, अच्छा इसको समझने के लिए हमें student union की पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो इस टेम बनी थी, उसके पास student unions का था, तो 47 में जब partition होनी थी, अगर हम तारीख को देखें और पढ़ें, तो हमारे जो student workers थे, वो जगा जगा पे जा के as a peace messengers बनके उन्होंने काम किया था, और उन्होंने message दिया था, कि हमें एक peaceful transition लेकर आ लेकिन अगर हम आज की हाल की बात करें, तो पिछले 30 सालों से, 40 सालों से in fact, student unions वैसे ही illegal हैं पाकिस्तान के अंदर, तो हमारे पास कोई ऐसा indicator मौजूद नहीं, जिसको हम देखें कि legalize किया गया हो student unions को, उनके उपर कोई code of conduct बनाया गया हो, क्योंकि last time जो पाकिस्तान में student union का election हुआ था, वो 1983 के अंदर हुआ था, और 1984 के अंदर एक dictator ने आके student unions के उपर एक blanket ban लगा दिया था, अब समझनी की बात यह है, कि 84 के बाद जब 88 में elections होए, तो हर सियासी जमात के manifesto के अंदर ये बात लिखी गई थी, कि हम student unions को बहाल करें, तो 88 में जब democracy जमूरियत प पूरा करने में फेल हो, हाला के पंजाब की बात मैं आपको बता दूँ कि हमारे चीप मिनिस्टर मिया नवाज शरीफ बने थे 88 में, तो उन्होंने पंजाब के अंदर student unions का election करवाया था, अब उसमें क्या होता है, कि उसमें उनके हमायत याफता जो student union के leaders थे, वो हार जात कैसे ही एक बहुत बड़ी strength बनके एक negative, अगर हम overall student unions को देखे तो उन्होंने बहुत positive काम की है, बड़े sacrifices दी है, और पर हमारे पास बहुत बड़े बड़े leaders पाकिस्तान में नखर के इन student unions से पैदा हुए, लेकिन अगर हमें problem ये है student unions के साथ, कि हमें ये negative role भी play करते हैं, बहुत सारी power आ जाती है, तो उसके अंदर समझने की बात ये है, कि उनको बैन करना, चालिस साल के लिए आपने उनको बैन कर दिया हुआ है, और अभी तक कोई ऐसा indicator नहीं है, कि वो दुबारा से बहाल हो रहे हैं, तो उनको बैन करना हमारा solution नहीं है, उनको बैन करने से हम ने देखा किया हुआ, ब्रेन रेन हुआ पाकिस्तान के अंदर, बहुत जादा, बहुत तेजी से, हमने देखा कि नौजवान लोगों ने सियासत से लिए तलकी का इजहार करना शुरू कर दिया, और उन्होंने समझा कि हम irrelevant हैं सियासत में, कि जो जागीरदाराना निजाम क से खलाफ हमारी कौम आवाज उठाती है, या हम भी चाहते हैं कि उस सिस्टम से हम चेंज, वो चेंज आयो सिस्टम के अंदर, तो वो चेंज तभी आ सकती है, जब हम नए लीडर्स पैदा करेंगे. अचा तलहा, एक बड़ी इंपॉर्टन बात यह है, कि जब भी हम अपने पेरेंट से बात करते हैं, अपने ग्रेंट से बात करते हैं, हम लोग देखते हैं, एक जैनरेशन गैप है, चीज़ें बहुत तेजी से बदली हैं, और आज के नौजवान की सोच, चीज़ें, मौश्रे को, हालाथ को, जिन्दगी को देखने का नजरिया तब ड़ील हो गय जिस तरह से आप बता रहे हैं के student unions जो है वो ban है उस तरह से नहीं बन पारें कैसे नौजमान आएंगे सियासत में पिर यह जो generation gap जो में अपने से अपने घर की स्टोरी से सियासत पे भी अगर हम implementation करते हैं इसको कैसे cover किया जा सकता है यह बड़ी आपकी important issue पे आपने बात की है देखें जो current हालात हैं तो इसको अगर हम देखें और जो हम पिछले 40 साल से बलके जब से पाकिस्तान की inception हुई हम देख रहे हैं कि चौधरी का बेटा ही चौधरी बनता है हमारे सियासी नजाम के अंदर और इस system में अगर हमने change लेकर आनी है तो वो definitely नए चेरों को तराशना भी पड़ेगा उनमें सियासी शाओर भी देना पड़ेगा और वो कैसे दिया जाएगा देगा आप मुझे ये बताइए कि कौन से ऐसे सियासतान है कौन सी ऐसी हमारे हाथ सियासी जमात है जिनको हम देखते है कि वो youngsters को टिकेट्स दे रही हैं या फिर वो यंग्सटर्स को अपने साथ में ला रही है या फिर वो इलाके के ऐसे नौजवानों को ढूण रही हैं कि जो कही ना कही लोगों की मदद करें हैं या फिर कुछ ना कुछ देख रहे हैं किसी भी स्यासी जमात में कि हमने यंग्स्टर्स को साथ लाना है उनको लेके चलना है देखें ये तो बिलकुल आप ठीक बात कर रही हैं किन पर इनहसार करेंगे तो जब इन student unions को अगर आवाज उठाई जाए हमने देखा है student progressive student मार्ष अभी recently हुआ था और उस मार्ष के अंदर भी आवाज उठाई गी थी कि हमें मौका दिया जाए कि हम अपने अपने अदारों में अपनी अपनी जगा पे बेशेक अंडर अकोर्ड ओफ कंडक्ट आप एक union बना दें हमें जाज़त दें कि हम अपनी unions बनाए और जब हम elections देखेंगे उन union में एक तहरीक पैदा होगी आगे तो डेफिनेटली उस यह इस इस सम्थिंग एक तो अगर इसमें अगर अब कानूनी भी थोड़ा हम अंगल देख लेते हैं अर्टिकल 17 जो Constitution of Islamic Republic of Pakistan के वो बड़ा categorically कहता है कि कोई भी शक्स उसको रियास्ते पाकिस्तान ये हक देती है कि या तो वो एक union फॉर्म कर ले या वो किसी union का हिस्सा बन सकता है अब subject to क्या है subject to the laws of the country अगर पाकिस्तान की sovereignty और integrity के ऊपर कोई सवाल आता है तो फिर union नहीं बन सकती अब मुझे बताए कि student union कौन सी sovereignty और integrity और पाकिस्तान के खिलाफ किसी ना किसी किसी तल्हा ने बहुत बड़ा question mark लगा दिया है बहुत शुक्रिया बैरिस्टर तल्हा प ये कि आखिर यंग्स्टर सियासत में क्यूं नहीं आ रहे या उनको क्यूं नहीं लाया जा रहा है एक ब्रेक ले लेते हैं वापिस आते हैं मज़ीद बात करते हैं ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं नाजरीन कुछ सरदी का मौसम है कैसे आपने खुद को फिट रखना है क्योंकि सरदी के मौसम में हम खुद को बहुत जादा लेजी फिल करते हैं उब स्कत manner करते हैं जिम जाने को दिल नहीं करता जॉगिंग करने को आपको रुकिंग करने को उमारे दिल करत आ उब समय कहते हैं चार्यूं किसा इफ आने हैं सर लेगता है इस बहुद ए अधर आबूद बनाते हैं अगर हम necessity करते हैं हमारे पास फिटनेस एक्सपर्ट मौजूद है जिन से बात करनी है लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि एक ऐसी भी खुराक मौजूद है जो दुनिया भर के लोगों में बहुत जादा मकबूल है और मेरा खाल है कि पूरी दुनिया का कोई भी ऐसा शक्स नहीं होग जो के डिरेक्ली या फिर इन डिरेक्ली इस घिजा से मुंसलिक ना हो तो वो है जी चुनाब अंडा एग जो आजकल बाअसानी दस्तियाब भी होता है पकाने में भी नहायत असान है और जिनें कुछ नहीं आता उन्हें भी कमस कम अंडा उबालना तो आता ही है आमलेट बन जाता है जो हमारी जेप पर पहले किसी जमाने में हलका होता था लेकिन आजकल तो खैर भारी हो गया है क्योंकि 35 से 40 रुपे कर एक अंडा हो गया और गरीब की पहुंच से आज हम देख रहे हैं कि अंडा भी बाहर हो रहा है लेकिन गजायत और प्रोटीन से भरपूर समझ उट होते हैं दिगर घजाओं के साथ अंडा खाने से हमारे जिसमें वाइटमन को जजब करने की सलाहियत बढ़ जाती है मिसाल के तौर पर एक रीसर्च के मताबिक सलाद के साथ एक अंडे का इसाफा जिसमें सलाद से मिलने वाली वाइटमन ए के मिगदार को बढ़ा सकता है ताहम कई दहाईयों तक अंडे काने पर इस वज़ा से भी एक तलाफ रहा है कि इसमें कोलिस्ट्रोल लेवल बहुत जादा होता है उसकी मिगदार बढ़ सकती है जो कुछ तहकीकात के मताबिक अमराज कल्ब का बाइस बन सकता है इस पर भी आज हम बात करेंगे और यह स जादा मालूम तो नहीं है लेकिन मैंने देखा है कि वह बताया जाता है जी छे पाराखुन ही हैं शॉरी मिस्ट्र पाकिस्तान है आप सर्दी के मौसम में, आपका भी कभी ना कभी दिल डगमगा जाता है कि आज exercise से छुट्टी कर लिजाए या फिर आप committed है कि नहीं मैं Mr. Pakistan हूँ तो मुझे अपनी उस पर काइम रहना है अच्छा मेरा दिल ट्रेनिंग के लिए कभी भी ने डगमगाया मैं ट्रेनिंग बने शौक से करता हूँ और मैं ट्रेनिंग हमेशा इबादत समझ के करता हूँ और अगर ट्रेनिंग को वजू करके किया जाए ना तो ये वाकिए ही एक इबादत है हुबसूरत बाद आप बहुत सारी चीजों से बच सकते हैं तो मैं समझता हूँ कि आप जो भी ट्रेनिंग करने वाला है, आप मेल है, फीमिल है, अगर आप बावजू रहकर ट्रेनिंग करें, तो ये इससे बड़ी भी कोई बात है। या पिर बढ़ जाता है। करनी है, तो एक्सराइज ही आपको बचा सकती है। ये तो आपने एक्सपर्ट ट्राइ दे दिये हमें, हलांके जो एक कॉमन बिहेवियर और एक कॉमन थौट है, वो ये समझा जाता है कि शायद गर्मियों में ज्यादा अच्छा है एक्सराइज करना जल्दी हमारी बाड़ी टॉन अप हो जाती है, हमें पसीना आता है। आपन इसका मतलब ये नहीं कि सरदी में बाड़ी लीन नहीं होती, ऐसा नहीं है, सिर्फ ये हमारी एक मित बनी हुई है, और जितना अच्छा मसल को डेवेलप आप वैदर के मताबिक मौसम के साथ कर सकते हैं, तो आजकर आप ये देखें कि आजकर आपको एसी की बीज़रत नही है और आपकी बाड़ी जो है अच्छा रिस्पॉंस भी करती है, इसके लिए सिर्फ डाइट आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए, अगर आपकी डाइट अच्छी होने की गरंटी हर तरह से है, हाफिज साब डाइट पे आ गये है, ये हमें जरा अंडे का फंडा क्या है, समझाइए, क्योंकि आज कर तो खायर अंडे बहुत महंगे होगे, लेकिन मैंने देखा है कि जब भी जिम एक्सपर्ट्स हैं, वो अंडे खाने का मश्वरा देते हैं, जैसले कि मैंने, वो क्या कहानी है, अच्छा सिद्रा, इसमें ये है कि बादशा अकबर एक दफा अप प्याइउ बाद़ा, यनि अंड़ा, अंडे में वो हर चीज है, जो इनसानी बॉड Πा eerste सानी नेड़ा में गौनेशियन हैं, अंडे में और पीट आजह को बीरद लोगी, आप को जो इंस्टिटूट है American Heart Institute जो है उन्हें रिसर्च की कि अंडा मत खाएं क्योंकि हमारी बॉड़ी की जो नीड है वो है एक सो पचास मिली गराम कॉलिस्ट्रॉल और एक अंडे में दो सो से लेकर चार सो तक कॉलिस्ट्रॉल हो पाया जाता है अब वो कहते हैं कि ये चीजें बंद करें ये आपके हार्ट को आपकी बॉड़ी को नुकसान देंगी फिर उसके बाद रिसर्च हुई American Heart Institute ने दोबारा रिसर्च की 1984 में उसमें भी उन्होंने यही कहा कि वो वरी चीजें बंद करें जो आपकी बॉड़ी के अंदर कॉलिस्ट्रॉल बनाती हैं उनको खान अब होगे अपनी रिसर्च में लोगों अन्डा खाना बंद कर दिया अचा मुझे अंडे जो हैं वो स्पेशली में वाइस का बार बार इसलिए जिकर कर रही थी कि वो हमने देखा है जी सुबो के वक्त उटके छे अंडे खाने हैं जी में एक्सपर्ट ने बता दिया है सा एक अंडे में 200-400 क कॉलेस्टरोल होते है हमारी बाड़ि जो है 20% खुराग से कॉलेस्टरोल बनाती है और 80% हमारा discours है उट लिवर है वो बनाता कि हमारे खुराग से कॉलेस्टरोल जाद हमारी बाड़ि में चला जायए तो वो मैट बडिक उर divisками नीड है वो सिर्फ उतना ही कॉलिस्ट्रोल अब्सॉर्ब करती है बाकी वो ड्रेन आउट हो जाएगा इसलिए इसके लिए गबराने की जूरत नहीं है अंडा खाएं शौक से खाएं और एक बंदे को एक से तीन अंडे रोजाना के खाने चाहेंगे एक अंडे में छे ग्रैम परोटीन टोटल होती है जिसमें उसकी जो एग है उसमें 3.7 ग्रैम होती है और 2.3 ग्रैम होती है उसकी जर्दी में जो गुड कोलिस्टॉल पाया जाता है उसके फवाइद क्या है अब ये देखिए उसमें सबसे पहले कॉलोजीन होती है कलोजिन है आपकी बॉडी के जो मसल्स जो बनाती है जो टिशू डिपेर करते हैं जब प्रेगनेट ओरतों को डाइट में बताया जाता है तो कलोजिन बताया जाता है तो यह सारी चीज़ें जब बच्चा पैदा होता है तो उसके जी जो सेल्स बनते हैं जो मसल्स बनते हैं आच्छा, इस में कुलीन होती है, उसमें ये है कि आप इंदे की इंदे, कि आपका फैटी लिवर जो है, उसको डीटॉक्स करती है, आपका नाइज को दूर करती है, तो ये आपकी बोड़ी के लिए बाड़ी अच्छी है, तो नंडे की जर्दी से मत गबराएं अंडा एक सुपर फूड है ठीक है दो से तीन अंडे रुजाना के खाएं और हर इंसान को खाने चाहिए आप किसी भी एज ग्रूप में हैं हाफिसाब वक्त की थोड़ी सी किलत है और मैं चाहूंगी के जल्दी जल्दी से सवाल का भी जवाब दें कि यह जो सिर्फ एक वाइट खाते हैं वो ही 18 संडो वाला सवाल मैंने आपको जवाब लेके जाने देना है उससे पहले हमने प्रोग्राम खत्म नहीं करना अचा देखें अगर आपने होल एक खाना है तो दो कंप्लीट होल एक आप खा ले इसके लाबा अगर आप बॉड़ी की प्र टिर्फ इ के लीडा होता है जी मैं बताता हो हैंघा रेकिए को अड़ा मसल्स को देलोप करने के लिए कि अपनी आप की नीड है पूरी करनी है तो पूरी आप इसे पूरी होगी शिक्यह आप बोइले और दूसरा ये हैं कि अडे को प्लीज बहुत Audience रलेके मत खाएं अंडों को फ्राइ करके मत खाएं एक बात मैं आपको और क्लियर कर दूँ कि अगर आप अंडा बनाने लगे हैं और अंडे में आप उसको बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही है तो इसमें बैक्टेरिया से हैं उसको मत खाएं उस अंडे को फैंक दे ये मित बनी वी है कि लोग अंडे को पानी में डिप करते हैं, अगर अंडा उपर आ जाए तो खराब है, नीचे आ जाए तो बैठ जाए, ये सब मित बनी वी है, इसमें फ़जूल कॉंसेप्ट है, इसमें कुछ भी नहीं है एक चीज़ मौर के लिए कर दूँ कि देसी और वलाती एग की फाइट आजकल हमारी हर जगा पर डिसकेशन है, आज तो वो किसी भी तरह से रंग चड़ा के जो है, वो सारे हर जगा देसी मौजूर है अंडे की कलर पे नहीं जाना, अब ये देखें कि एक बड़ा एग जो है देसी अंडो की nutrition value सेम है, तो फिर वलाती क्यों नहीं? इसका मतलब है कि वो दो खाले और वो एक खाले आपका जो है, वो nutritionist value जो है, वो पूर जाना है, मेरा मतलब ये है कि आप अंडा वलाती खाएं, देसी खाएं, कोई भी खाएं, खाएं, अंडा जरूर खाएं, अंडा जब show करी होती हूं, तो लोग prices देखती हूं चीजों की, तो लोग बड़ा परिशान होते हैं, आप एक बात बताएं, आपने अंडो की prices जो है, आपने बढ़ाएंगे, आप बताएं प्लीज, हमने कहां बढ़ानी है, आपके कहने से कम हो सकती है, लेकिन हम बात तो कर सकते जो देखने वाले हैं, वो चाहते हैं कि हमारी बात करें और हम उनी की बात करेंगे, बिलकुल ऐसा ही है, तो अंडा एक सूपर खुराक है, वाइल एक खाने चाहिए, आपका वेट कम होता है वाइट खाने से, आप मॉर्निंग में खाएं, आफ्टरनून खाएं, इमनिंग में खाएं, रात को खाएं, अंडा खाने का कोई टाइम नहीं है, ठीक है, और अंडे जितने दिल करता है उतने खाएं, लेकिन देखें, एक्सेस फ़ेटिंग इस बैट, हर इंसान को पता है आपकी बाड़ी की नीट क्या है, तो उसके लिए आपकी बाड़ी की नीट है, ठीक है, बहुत शुक्रिया, हाफिज आप प्रोग्में शामिल होने के लिए, हाफिज आपने पूरी डीटेल्स आप तक पहुछा दी हैं, कि अगर आप रूटीन में काम कर रहे हैं, आफिस जा रहे हैं, हाउस वाइफ हैं, या एक बिल्कुल नॉर्मल सी लाइफ गुजा कर लेना है, कि आपने एक दिन में कित्ते अंडे खाने हैं, तो खुदारा इधर उधर की जो सुनी सुनाई वाथ हैं, उन पर बिल्कुल ने जाना, फिटनेस एक्सपर्ट से आपने मश्वरा जरूर कर लेना है, प्रोग्राम का वक्त इक्ताम को पहुँच चुका है, खलीफा एबल, हमारे हज़रत अबुबगर सदीक रसिल्ला उन्हों का यौम विसाल, सर उनकी खिलाफत, उनका किरदार, उनकी शक्सियत और उनकी जिन्दगी बिसमिर्भी मुहमत करीम अलेहिस सलाथ तसलीम, सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया, और हमेशे की तरह जैसे हर जुम्हत अलमुबारिक कोम रसूल अल्ला सल्म की जिन्दगी और आपकी निस्वत से जो शक्सियात हैं, उनके एहवाल को जानने की कोशिश करते हैं, और उनकी जिन्दगियों के अंदर मौझूद वो जो एक लाफानी खैर का सिलसला है, उस से रोशनी कशीद करने की कोशिश करते हैं, ताकि हमारी जिन्दगियों के लिए उसमें से कुछ रानुमाई और कुछ हिदायत जो है, उसका वजरिया बन सके, आज की शिक्सियत जो सो हम जानते हैं के हुजूर के असहाब के अंदर जितनी भी शिक्सियात हैं, सब का सरकार दौालम के साथ एक बड़ा वालिहाना महबत का, आकीदत का, वारफ्तगी का रिष्टा जो है, वो नजर आता है, लेकिन, और सरकार दौालम कभी अपने असहाब के साथ ऐसे ही महब और शिक्त रही, वो जनाब अबुबकर सिदीक रदी अलाव तालानों है, और आपका ये शर्फ है के बहुत सारे लोग तो जिन्दगी के अगले मराहिल में जाके सरकार दौालम की दोस्ती में आए, हुजूर के हलके महबत में आए, लेकिन अजर अबुबकर सिदीक वो है कि जो बहुत अब्तदाई दिनों से रसूल रहमत सिर्फ के हलका एहबाब का इसा थे, हुजूर के साथ उनकी कुर्बत रही, हुजूर की शफकत और महबत उनके साथ रही, और आप इस से अंदाजा लगाईए कि सरकार दौालम सिर्फ जिस वक्त फतह मक्का हो जाती है, औ मक्के में अमन काइम होने के बाद, हुजूर अपने असाब बिल्खुस जो मदीना से आये होते हैं, उन्हें कहते हैं कि तुमने आठ बरस मदीने मेरी मेरी मेजबानी की और मुझे अपना शेहर दिखाया, अपनी बस्ती दिखायी, अपने लोगों से मिलवाया, शेनास आज क्यों न तुम मेरे शेहर आये हो तो एहल मक्के से तुम्हारा अम तारुफ करवाओं और मक्के से तुम्हारा तारुफ करवाओं, खुजूर अनसारी असाब को जिनमें से एक बड़ी तादाद ने मक्का पहले नहीं देख रखका था, उन्हें अपने साथ लिया और म हाशिम की उस गली में दाखिल हुए जहां सरकार दौालम का अपना काशानाय रह्मत था, हुजूर का अपना घर ता, जिस गर में हुजूर की विलादत हुई थी, तो हुजूर ने बिल इहतमाम मुखाते हों के कहा कि जो अनसार सहाबी हैं वो आगे आजाएं, यानि मदीन को अपने करीब किया और अनसारी सहाबा को कहा कि जब मैं अपनी बच्पने में था तो ये तीन लोग जो थे, ये मेरे साथ इस गली के अंदर खेला करते थे, और रदून ने फरमाया कि ये तीन मेरे बच्पन के दोस्ते हैं, तो आप इस से अंदादा लगाईए कि सरकार मुहबत का और चुर्बत का क्या आहत्माँ तो ये भी आपका एक मुनफरिद एजाद और बहुत मुनफरिद शर्फ है, निस्पत के इतबार से खांदानी तोर पर हम देखते हैं कि आप कबीला कुरेश से ही हैं, और कुरेश की जो एक शाख है, बनी तमीम उस से हैं, और आपका जो शजरा नसब है, वो सातवी तो ये अल्ला रब लजजद की तरफ से गोया जिम्मदारी तफ्वीज की जाती है, कि आप अपना ये जो राज हमने आपको नबुवत का अता कर रखका है, अधायत का अता कर रखका है, ऐसे रहनुमाई और हिदायत की शकल में अल्ला के नूर की शकल में लोगों तक मुन जनाब अबुबकर सिदीग रदियल्ला अनुते, तो इस से अंदाजा होता और फिर ना सिर्फ ये कि इसलाम कुबूल किया, बलकि उस दिन से जिस दिन हुजूर ने इलाने नबुवत फरमाया, उस दिन से लेकर सरकार दौालम की विसाले जाहरी तक और हुजूर के विसाल से लेकर अबुबकर सिदीग के अपने विसाल तक, दुनिया से तश्रीफ ले जाने तक, कोई एक लम्हा भी हमें ऐसा नजर नहीं आता, जिस वक्त उनकी सरकार दौालम के साथ महबत, वाबस्तगी और फरमा बर्दारी में, एक लम्हे के लिए कोई कमी महसूस होई हो, सु सरकार दौालम के साथ आपकी कुर्बत है, और आपको, सरकार नहीं भी आपको बड़ा महबतों से नवाजा, आप ये देखें न, कि अल्लार रबुलिजद्गी का सबसे टर्निंग पॉइंट जो सीरत के तारिव इलम के तौर पे मैं समझता हूँ, वो ये है कि जब शिफ्ट होते है, हर नभी की जिंदगी के अंदर हिजुद्गी का लमा बड़ा एहम होता है, बिल्कुल आहम होता है, और हर नभी की जिंदगी के एह reception है, जिसु की ने नगी इंदर गोया हिजुदर का मकाम रखा, वो मरहला आया तो थो हुजूर की रफाकت के लिए जिस हस्ती का इंतखाब किया गया वो भी जनाब अबुबकर सिद्दीग रदियल्लाओ तो यह आपका इम्तियादी शर्फ है कि आप इकलोती वो हस्ती हैं जिने सरकार इदौालम के साथ मक्का से मदीना की वो जो अदाफता उसे तैक करने का शर्फ वासिल हुआ और पिर जिस राजदारी के साथ एतमाद के साथ हिजरत से बहुत पहले सरकार इदौालम रभाषाल ने जशर्फ अबौकर शचीदारी को बाखबर कर दिया था कि अब वो वक्त आने जा रहा है कि जस वक्त मुझे लगता है कि मेरा रभ मुझे यहां से हिज़रत का जो हुखम अता फर्माईगा और मुझे यहां से जाना होगा तो आपने तयार रहना है तारीख ही बताती है कि सरकार दौाओन स. लेला ने जब ये तैय किया कि आज रात मुझे हिज़रत करनी है तो जब वो सरकार दौालम अज्रत अबुबकर सिदीग के दर्वाजे पर पहुंचे न तो हुजूर ने अभी दस्तक के लिए दर्वाजे पे हाथ रखा था तो अबुबकर सिदीग सामान के साथ जादे रा के साथ तैयार सामने खड़े हुए थे डौक साथ ये माशाला जितनी खुबसूरत बाते जितनी खुबसूरत तारीख आप बता रहे हैं मेरा ख्याल है कि अगर अगर हज़द अबुबकर सिदीग रजिल्ला अन्हों को हम रसूले खुदा सलिल्लाहो अलहे वाले वाले वसलम का राज़दार भी कहा जाए तो बलत होगा जिस तरह से आप बता रहे हैं कि बहुती करीबी दोस्त रहे बच्पन गुजारा फिर आप ये देखे ना कि हुदूर ने हर मरहले पर उन से मुशावरत की है यानि कोई लम्हा हुदूर की जिन्दगी में हमें ऐसा नजर नहीं आता जो तारीखी इतबार से तारीख एक ले तरीव मुशाव हुदूर के साथ उनकी वावस्तगी जो हर उस मंजर नामे में एक नुमाया किरदार एक नुमाया श Khक्सियत एक बेधरीन मौमिन के तर पर एक बेधरीन वददार सिपाई स친धी के तर तर अधव अपने असाब को भेजा तो उनकी अमारत के लिए यानि उनकी लीडरशिप के लिए अपने असाब इसे किस शक्सिएत के इंतखाव किया जबागर बाकी लोगों की निस्बत जएदा इसका बेहतर फेह है इसलिए ये सरकार ने उनके इन्तखाब फर्माया और उन्हें सरकार के साथ जो है ना वो बेजा डॉक्साब ये तो आपने अपने अपने अमतियों के साथ बेजा आपने ये सारे जित्ते भी रसूल-खुदा से उनकी जो कुर्बत जो दोस्ती जो महबत जो एक एतबार का तालुक वो तो आपने बताया है तो फिर रसूल-खुदा सालियलाह अलेह वाले वाले सल्म की मेरे खल जो हम उस्वा-ई-हस्ना की बात करते हैं वो तो सारी की सारी खसूसियात था में हज़रत अबूबतर सदीक रजलानों में भी नजर आती होंगी क्योंके वो जित्ते करीब रहे बेशक बेशक हैं और फिर दर्वाजे की तरफ रुख करके दर्वाज़ा को बंद करता है जैसे आपने दर्वाजा बंД किया न तो एकदम आपको खीया आया किça कारे जम्मदारी लेनी है, मैं ये समझता हूँ कि आज की हुकमरानों के लिए भी इसके अंदर एक पैगाम है कि जो शक्स दर हकीकत, उम्मत मुस्लमा की किसी दरजे पर भी जम्मदारी जो है, उसे कुबूल करना, उसको लीड करना, किसी भी शोबे के अंदर, बिल्खुस हुकू ये कि ये वो अजिम उशान और मुतबर्रिक मनसब है, लीडर्शिप का जो सरकार दौालम की जगह है, आपकी जान शिनी का गोयव मामला है, तो हर वो शक्स जो वहां बैठे उसे अपनी जिन्दगी को सरकार दौालम के कालब में खुद ढालना चाहिए, क्योंकि जब तक अपने आपको हुजूर के उस उस्विक के अंदर नहीं डालेगा, उन लोगों की जिन्दगी को हुजूर की जिन्दगी के करीब तर नहीं कर सकता है, बेशक्ता है, सर, मौजूदा निजाम, मौजूदा मसाइल, और हज़र अबुबबकर सदीक रसिल्ला उन्हां की दौर खलाफत, क्या था उस दोर में खास जो आज हमें कहीं दूर दूर तक दिखाई नहीं है, आप देखें कि एक तरफ सरकारे दौालम के साथ आपकी वालिहाना मौबबत का ये आलम है, कि रसूल रहमत जब अपनी अलालत के ऐयाम में असहाब के दर्मयान मौजूदा है, और खुर अपने असहाब के अंदर इज़तें तक्सीम कर रहे हैं, एजजजाद तक्सीम कर रहे हैं, और असहाब जो हैं वो भी किसी अध्यत तक इस बात से इस तकलीफ दे करब और सचाई से जो हैं वो आशना हो चुके हैं, कि शायद वुचडने का वक्क करीब है, उज़ू kg आपको सहाधियand उद्याद अभू अभू भू आपको साहारे से उठाया गया और हजिता अभू अभू भू बीट्वूद हमाने थाउया थे और हुज़ताइपकर्संद्लीख ऱूललों भुत्वन सहाधिया दिएलिगता ब्रवुने रचा भूल्सारी होता है بکر میرا وہ مخلص دوست ہے وہ میرا مخلص ساتھی ہے اس کے مجھ پر اور دین کے اس احیاء کے حوالے سے اور اس کے نفاظ کے حوالے سے اس کی اتنی قربانیاں ہیں اس کی اتنی خدمت ہے اس کے گویا مجھ پر اتنے احسانات ہیں کہ میں میں نے ہر شخص کے احسان کا بدلہ اتار دیا اس کے اتنے احسانات ہیں کہ میں ان کا بدلہ نہیں اتار چکتا ان کے احسانات کا بدلہ اللہ اپنی شان کے لائق ان کو عطا کرے گا तो ऐसी कुर्बत हुजूर की मैस्टर हो इतनी हुजूर से वालहना मुहबबत हो लेकिन आप ये देखें कि जब हुजूर का विसाल होता है और हुजूर की विसाल का एलान होता है तो बड़े-बड़े जरील कदर असाव जो हैं वो हमें शिद्ध गम की वह से जो हैं वो निडाल नजर आते हैं और उस वक्त गोया पूरी उम्मत में कफरत अफ्री और इस्तराब की कैफियत हो जाती है उस लम्हे में जो अब हुजूर की महब्बत की निस्बत से लोग परेशान हाल हो चुके थे उस वक्त रसूल रहमत के इसी साथी ने इसी रफीक ने मेरे करीम आका से निस्बत और तालुक से खुत्बा इर्शाद किया और गोया उम्मत को दुबारा से फिर धारस बंदाई और उने ये बताया कि सरकार दौालम का जाना जो ता वो अल्ला का अमर था और सरकार दौालम को दुनिया से तश्रीफ ले जाना था अब हुजूर से महबत का हुजूर के साथ अकीदत और वाबस्तगी का सबसे बेतरीन तरीका ये कि हुजूर के पेगाम की इफाज़त लिजाए उनके रास्ते को जो है वो अपना लिया जाए और लोगों को उसकी तरफ तरगीब दिला जाए चनाचा हम ये देखते हैं कि जैसी सरकार दौालम से बाद आपको खलीफा मुन्तखिब किया जाता है तो एक बहुत सारे चैलिंजिस जो है वो सामने आना शुरू हो जाते हैं कुछ लोग जो अभी नापुकता थे उन्हों ने दीन से बरात का एलान कर दिया रैद्गी का एलान कर दिया कुछ लोगों अध्यक एक बड़ा तबके ऐसा था जो मुर्तद हो गया और एक तबके ऐसा था कि जिन्होंने जगात देने से इनकार कर दिया मुनकरीने जगात जो थे वो आगे आप ये देखें कि अज़रत अबबकर सिद्दीग ने अपने इस अमल के जरीए से दुनिया भर के सारे मु मुरानों को ये बात बताई कि हालात कैसे ही क्यों नहों सरकार दौालम स्वालाओं का जो फर्मान है उज़र की तालीमात है उन्ही को अपनी जिन्दगी का मंबाव मरकज बनाना असल में मेयारे जिन्दगी है अम ये देखते हैं कि हज़रत अबबकर सिदीग ने क्या किया असाब ने का कि जी एक असामा बिन जैद की जो है ना वो कियादत में हुजूर ने एक लशकर रवाना किया था लेकिन अभी आप कुछ वक्के लिए उसको रोग दे क्योंकि इससे और ज्यादा फितना पहलने का लड़ाई का अन्देशा हो सकता आपने का सरकार दौालम स् इस लशकर को तर्तीब दे दिया और उसके लीडर्शिप उनके अवाले किये चाहे कुछ भी हो जाए मैं उसे नहीं करूँगा और पिर जकात के मामले में है तुमरे फारूग जैसी जलाली तबीयत वाली शक्सियत ने भी ये कहा कि हमें मसलत से काम लेना चाही लेकिन आप आपने का कि अगर कोई शक्स जिसने सरकारे दो आलम से सलम के जमाने में जो कबीला जो फर्द अपने जकात के तौर पर जानवर के साथ एक रसी लाता था और आज कह कि मैं वो रसी नहीं देता जानवर देने को तयार हूं तो मैं उसके साथ भी जयाद करूँगा गोया आज के नوجवानों को आज के सियासतदानों को आज के लोगों को क्या पैगाम देना चाहेंगे आप पैगाम ये है कि जब कोई शक्स अपने आपको सरकारे दो आलम सलम की महबत में जो इलानिया तो पर उसका इजहार कर दे हुजूर की आगोश रहमत यानि दीन रहमत के अं वो जो अकली दलाइल है ना उन पर इनिसार नहीं करना है या आप ये देखे ना हुजूर जब महराई से वापस आए तो सब लोग जो है वो उसको अकली बनियादों पर पर परक रहते लेकिन आपको जब बताया गया आपने का अगर हुजूर ने कह दिया है ये सबसे बड बहुत शुक्रिया डॉक्सा प्रोगैम में शामिल होने के लिए इसको कहते हैं जी मान ना क्यूंके रसूल खुदा सलिल्लाहु लहाले वाले वसल्म जो हैं वो सिर्फ अल्लाह के फर्मान पर चल रहे थे और जो आगे खुलफा राशिदीन और खलीफा अवल हमारे अबुबकर सदीक रस्यलाहन हो हम उनकी बात करते हैं तो वो रसूल खुदा के रास्ते पर चल रहे थे तो आज हमें भी जरूरत है कि उनकी जिन्दगीयों से बहुत कुछ सीखें और बलके उनकी जिन्दगीयों पर ही अमल पैरा हूँ तो फिर हमारी जिन्दगियां कामय अब हो सकती है प्रोग्राम का वक्ति इखताम को पहुंच चुका है मुझे अपने अजास्त देनी है अल्हां गिवाओं